नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा पिछले कई हफ्तों से चर्चा में रहा Karnataka Hijaab Issue. तो यहां पर कानून क्या कहता है, ये पूरा मुद्दा क्या है, कंट्रोवर्सी क्यों चल रही है और इस पर कोर्ट के जजमेंट्स क्या कहते हैं, UPSC exam point of view से हमारे लिए जो रेलेवेंट फैक्ट्स हैं वो मैं आपके सामने यहाँ पर लेकर आऊंगा। तो अभी ये जो केस है ये कर्नाटका हाईकोर्ट में चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि कर्नाटका हाईकोर्ट ही इसे डिसाइड करे। So the case is ongoing but still whatever developments are there वो मैं आपको बता दूंगा। अगर आप मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे Telegram Channel से जुड़ जाइए, जो भी मेरे लेक्चर्स के अपडेट्स हैं वो आपको वहां पर प्राप्त हो जाएंगे। 21 फरवरी से मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का क्रैश कोर्स आ रहा है प्लस प्लेटफॉर्म पर, तो अगर आप मुझसे लाइव पढ़ना चाहते हैं मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री 2022 के यूपीएससी एग्जाम के लिए तो you can join this course. इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ समय बाद दिखना स्टार्ट हो जाएगा। मेरे इस कोर्स को या अन्य Unacademy प्लस कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिस पर अभी 20% डिस्काउंट ऑनगोइंग है केवल कल तक। तो यहां पर आपको बहुत अच्छा अभी डिस्काउंट मिल जाएगा। Plus combo course, that is GS plus optional का course, you will get it for 45,800 rupees. इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, पहले कमेंट में है, you can join that. तो देखिए, ये जो पूरा कर्नाटका का hijab issue है, इसमें मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुका है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि देखो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स प्रोटेक्ट होनी जरूरी है और सुप्रीम कोर्ट ने अभी हस्तक्षेप करने से मना कर दिया। उसने कहा कि हम सही समय पर हस्तक्षेप करेंगे, अभी केवल हाई कोर्ट जो है वो इस मामले की सुनवाई करे और गलत फैक्ट्स यहां पर स्प्रेड नहीं होने चाहिए और इस कंट्रोवर्सी को बढ़ाना नहीं है। ये कर्नाटका का लोकल इशू है, इसे राष्ट्रीय स्तर का मुद्दा अभी ना बनाया जाए। हालांकि मुद्दा तो अंतर्राष्ट्रीय बन चुका है, but still Supreme Court has decided not to intervene right now. अब एक बहुत बड़ा यहां पर सोशल क्वेश्चन या एथिकल क्वेश्चन ये है कि क्या hijab पब्लिक में अलाउड होना चाहिए या नहीं। देखिए, ये एक ऐसा सवाल है जिसका डायरेक्ट जवाब शायद किसी के पास भी नहीं है, क्योंकि जवाब डिपेंड करेगा कि आप किस पक्ष की तरफ से देख रहे हैं, आपका नजरिया क्या है, उस पर यह जवाब निर्भर करेगा। तो हम बात करते हैं हमारे संविधान की। तो भारत का संविधान आर्टिकल 25 ये कहता है कि there is a freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion. आप अपने धर्म का पालन कर सकते हैं और अपने धर्म को प्रोफेस कर सकते हैं। प्रोफेस करने का मतलब है कि आप बता सकते हैं, चाहे कपड़ों के माध्यम से हो, चाहे किसी रिलीजियस सिंबल के माध्यम से हो, कि आप इस धर्म का पालन करते हैं, आप इस धर्म के अनुयायी हैं। तो whether it is wearing something like a cross जैसा कि क्रिश्चियंस पहनते हैं, या माथे पर तिलक लगाना जैसा हिंदू लगाते हैं, या फिर कोई भी अन्य धार्मिक सिंबल हो सकता है जैसे कि, अ, सिख धर्म में पगड़ी पहनी जाती है। तो ये सभी रिलीजियस सिंबल्स को आप भारत के अंदर फॉलो कर सकते हैं, यह आपका अधिकार है, हर नागरिक को यह अधिकार है that you can profess your own religion. और राइट टू प्रोपेगेट भी है कि आप अपना धर्म बढ़ावा बढ़ा भी सकते हो, आप अपने धर्म का प्रचार प्रसार भी कर सकते हो, लेकिन जबरदस्ती नहीं कर सकते। अब ये वाला जो अधिकार है ये भारत में एक नेगेटिव लिबर्टी के तौर में देखा जाता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब सेक्युलरिज्म की बात होती है या धार्मिक अधिकारों की बात होती है तो वहां पर थोड़ा सिस्टम चेंज है वेस्टर्न सेक्युलरिज्म और इंडियन सेक्युलरिज्म का। इसके बारे में हम पॉलिटी में डिटेल में डिस्कस करते हैं, तो अभी बहुत डिटेल में मैं यहाँ पर नहीं जाऊंगा। लेकिन नेगेटिव लिबर्टी क्या होता है, जब स्टेट इंश्योर कर रहा है कि आपको जो अधिकार दिया गया है उसमें कोई और हस्तक्षेप ना करे। The state shall ensure that there is no interference और obstacle to exercise this freedom. तो ये एक तरह की नेगेटिव लिबर्टी है, पॉजिटिव लिबर्टी नहीं है। लेकिन ये बात याद रखिए कि आर्टिकल 25 में जो फ्रीडम दी गई है उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन हर फंडामेंटल राइट पे होता है। जितने भी हमारे मौलिक अधिकार हैं वो एब्सोल्यूट नहीं है, ठीक है। आपको पता ही होगा कि freedom of speech and expression आपके पास है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी को भी कुछ भी कह सकते हैं, उस पर कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है। इसी प्रकार से इस अधिकार पर भी तीन तरह के रिस्ट्रिक्शन है, पब्लिक ऑर्डर, डिसेंसी, मोरालिटी और health and other state interest. तो यहां पर क्या है कि देखो, एक तो पब्लिक ऑर्डर का यहां पर रीजन दिया जा रहा है कि अगर धार्मिक सौहार्द या फिर समाज में सौहार्द खराब हो रहा है तो फिर बैन किया जा सकता है किसी प्रैक्टिस को। डिसेंसी, मोरालिटी भी क्लॉजेज हैं, और एक काफी वेग सा शब्द है जिसका कोई क्लियर मतलब नहीं है, अदर स्टेट इंटरेस्ट। तो ये इसको लेकर अभी थोड़ा सा और कंट्रोवर्सी चल रही है कि अदर स्टेट इंटरेस्ट का क्या मतलब है। तो अदर स्टेट इंटरेस्ट को कहकर भी सरकार बैन लगा सकती है किसी भी रिलीजियस प्रैक्टिस पर। तो देखिए, भारत में कई धर्म है, हर धर्म में हजारों अलग अलग रीति रिवाज हैं, अलग अलग प्रैक्टिसेस हैं। तो क्या एक्सेप्टेबल होगा, क्या मान्य होगा, क्या मान्य नहीं होगा पब्लिक में, ये तय करा कैसे जाए? इसको तय करने के लिए भारत सरकार सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले पर निर्भर करती है जो काफी इंपॉर्टेंट फैसला है, आपको याद होना चाहिए, शिरूर मठ केस। शिरूर मठ केस उन्नीस सौ चौपन का एक केस है। तो इसमें बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि हम ये तय करेंगे कि क्या कोई प्रैक्टिस, क्या कोई रिलीजियस रिचुअल किसी धर्म का इंटीग्रल पार्ट है, यानी कि उसका मुख्य हिस्सा है या नहीं है, उसका कोर एस्पेक्ट है या नहीं। जैसे कि कई रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट ने आने वाले समय में ये माना कि ये धर्म में एसेंशियल नहीं है, ये जरूरी नहीं है, इसके बेसिस पे धर्म नहीं चल रहा है। If you leave that practice aside, उसको आप हटा भी देंगे तो भी धर्म पर कोई असर नहीं पड़ेगा, आपकी धार्मिक मान्यता पर कोई असर नहीं आएगा। इस तरह के कई फैसले बाद में दिए गए इस शिरूर मठ केस के आधार पर। तो शिरूर मठ केस ने हमारे जुडिशरी को एक बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट दिया है, इसको हम कहते हैं essential religious practices test. Essential का मतलब होता है जरूरी। तो कौन सी धार्मिक परंपरा जरूरी है, रिलीजन का मेन हिस्सा है या कौन सा नहीं है, ये इस एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस टेस्ट के आधार पर तय किया जाता है। तो देखो, अभी जो पूरा मामला चल रहा है ना, अल्टीमेटली वो इसी पर निर्भर करेगा कि कर्नाटका हाई कोर्ट क्या hijab पहनने को एक एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस मानता है या नहीं। लेकिन इस पूरे डॉक्ट्राइन में, ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस टेस्ट वाली डॉक्ट्राइन में एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि ये अदालतों को एक धार्मिक वाद विवाद के दायरे में ले आता है। कैसे? आप रिसेंटली एग्जांपल देख रहे होंगे कि पिछले दस बारह दिन से हाई कोर्ट में क्या डिसीजन चल रहा है, हाई कोर्ट में क्या चर्चा चल रही है, अभी डिसीजन तो आया नहीं है। ये चर्चा चल रही है कि कुरान की इस आयत में ये लिखा हुआ है, हदीस में ये लिखा हुआ है, यहाँ से हम ये स्टैंजा लेना चाहते हैं, इस पैराग्राफ को पढ़ना चाहते हैं। तो देखिए, जब 1400 या 3000 या 4000 साल पहले लिखे गए नियम कानूनों के ऊपर आज चर्चा होती है तो कहीं ना कहीं वो एक गलत दिशा में हम जा रहे हैं, हम पीछे की तरफ जा रहे हैं, हम आगे की तरफ नहीं जा रहे हैं। And it is not, not just about Hindu, not just about Islamic practices, but it is there for Hinduism as well as Sikhism practices. तो यहां पर होता यह है कि अदालत के अंदर थियोलॉजी पे डिबेट शुरू हो जाती है, तो ऐसा लगता है कि यहां पर जुडिशरी की नहीं बल्कि धर्म की डिबेट हो रही है। इन क्रिटिक्स का यह कहना है कि अदालतों को आज के जुरिस्प्रूडेंस के अनुसार या फिर आज के कानून या कॉन्स्टिट्यूशन के कानूनों के अनुसार चलकर या तो उस धार्मिक मान्यता को ओके कर देना चाहिए या उसे बैन कर देना चाहिए। आप इस विषय में ना जाएं, इस चर्चा में ना जाएं कि क्या ये धर्म के अनुसार सही है या नहीं, क्या धर्म के लिए ये जरूरी है या नहीं। लेकिन ज्यादातर केसेस में सुप्रीम कोर्ट इसी प्रैक्टिस को अभी तो फॉलो कर रहा है, तो इसीलिए हम भी इसको पढ़ेंगे। लेकिन मोस्टली इस डॉक्ट्राइन का इस्तेमाल करते हुए जुडिशरी ने ज्यादातर प्रैक्टिसेस को बैन ही किया है। अभी तक मोस्टली ज्यादातर केसेस में देखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट कहता है कि ये एसेंशियल नहीं है, ठीक है, क्योंकि मोस्टली क्या होता है कि देखो एसेंशियल चीजें कोर्ट में आती नहीं है, थोड़ी सी जो पेरिफेरी, धर्म के पेरिफेरी पर या नॉन एसेंशियल प्रैक्टिसेस हैं वही कोर्ट में आती हैं। तो जैसे दो हज़ार चौदह, दो हज़ार चार में एक रूलिंग आई थी, आनंद मार्ग एक संप्रदाय होता है, पर पूर्वी भारत में इनके कई फॉलोअर्स हैं, तो इनको बैन कर दिया गया था कि आप अपना तांडव नृत्य सड़कों पर नहीं कर सकते। तो इनकी एक परंपरा होती है, तांडव डांस होता है, तांडव नृत्य करते हैं ये, तो इसे एसेंशियल प्रैक्टिस नहीं माना गया कि यह आपके संप्रदाय की एसेंशियल प्रैक्टिस नहीं है, आनंद मार्ग के जो कोर प्रैक्टिसेस हैं उनमें इसको शामिल नहीं किया जाता है, इसीलिए आप इसको पब्लिकली सड़कों पर नहीं कर सकते। तो इस तरह के कई फैसले आए हैं, ठीक है, there are many many examples of such cases जब एसेंशियल रिलीजियस डॉक्ट्राइन या एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस डॉक्ट्राइन को फॉलो करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कई प्रैक्टिसेस को बैन किया है। अब ज्यादातर केसेस में ये वाले फैसले सामाजिक अधिकारों पर लागू होते हैं, कम्युनिटी बेस्ड राइट्स पर ये लागू होते हैं, लेकिन कुछ केसेस में इंडिविजुअल एक नागरिक के ऊपर भी ये लागू हो सकता है, ये वाला डॉक्ट्राइन इस्तेमाल हो सकता है। जैसा 2016 में हुआ था, तो एयरफोर्स में एक ऑफिसर थे जिन्होंने अपनी बियर्ड को लेकर केस किया था। So he was removed from the Indian air force क्योंकि उन्होंने अपनी दाढ़ी बढ़ाई थी। He was a Muslim air force officer, तो दाढ़ी बढ़ाना उन्होंने कहा कि मेरे धर्म का एक इंटीग्रल पार्ट है और मुझे ये अलाउ होना चाहिए, लेकिन एयरफोर्स ने उन्हें निकाल दिया था अपने नियम कानूनों को मायने रख, सामने रखते हुए। सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस पहुंचा तो थ्री जज बेंच ने ये कहा था कि हाँ ये बिल्कुल सही है, एयरफोर्स के नियमों को पालन करना जरूरी है और बियर्ड रखना या दाढ़ी रखना एसेंशियल प्रैक्टिस का पार्ट नहीं माना जाएगा। इसी के कंपैरिजन में सिख ऑफिसर्स को बियर्ड रखना अलाउड है, दाढ़ी रखना अलाउड है, क्योंकि जब ये फैसला कोर्ट में आया तब ये माना गया कोर्ट के द्वारा कि सिख धर्म में दाढ़ी रखना या बालों को नहीं काटना एक एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है, इस्लाम में नहीं है। तो ये वाला मामला आप देख सकते हैं कि इंडिविजुअल पर भी लागू हुआ था और ज्यादातर केसेस में कम्युनिटी बेस्ड राइट्स पर होता है। लेकिन अब ये वाला पूरा मुद्दा कहीं ना कहीं सेक्युलरिज्म के डिबेट से भी जुड़ा हुआ है। तो देखिए, पश्चिमी सेक्युलरिज्म जो फ्रांस जैसे देशों में फॉलो होता है उसे एक नेगेटिव सेक्युलरिज्म कहा जाता है इन पॉलिटिकल साइंस, क्योंकि वहां पर सरकार पूरी तरह से धार्मिक मामलों से दूर रहती है और बहुत स्ट्रिक्ट सेक्युलरिज्म फॉलो किया जाता है, जिसमें सरकार सभी के लिए समान नियम कायदे कानून रखती है, चाहे कोई किसी भी धर्म का हो।
और गवर्नमेंट जो है वो किसी भी सामाजिक मुद्दे में हस्तक्षेप करती नहीं है। सरकार वहां पर फ्रांस में, यूके में धार्मिक रिफॉर्म्स को लाने के लिए कोई कोशिश नहीं करती। इंडिया में ऐसा नहीं है। भारत का सेक्युलरिज्म पॉजिटिव सेक्युलरिज्म कहा जाता है क्योंकि सरकार यहाँ पर एक्टिवली सामाजिक रीति रिवाजों में हस्तक्षेप करती है और कई प्रैक्टिसेस को हमने हटाया भी है, संविधान ने हटाया है, कई कानूनों ने हटाया है। जैसे कि सबसे बड़ा था अनटचेबिलिटी को हटाना, तो संविधान कहकर चला गया कि छुआछूत को नहीं रखा जाएगा, अस्पृश्यता इलीगल होगी भारत में, चाहे वो एक सोशल प्रैक्टिस हो, लेकिन कानून बनाकर उसे हटाया गया। सेम टेम्पल एंट्री, तो मंदिरों में कोई रोक टोक नहीं होगी, चाहे दलित हो, महिलाएं हो, सभी को मंदिरों में एंट्री मिलेगी। देवदासी परंपरा को बैन किया गया, ट्रिपल तलाक परंपरा को बैन किया गया। इस तरह के कई मामलों में सरकारों ने हस्तक्षेप किया है कानून बनाकर रिलीजियस सोशल प्रैक्टिसेस में। अब आगे बढ़ें उससे पहले आपको एक बेसिक डिफरेंस बता देता हूं hijab और बुर्का में। तो देखो, hijab is more like a head scarf, तो शरीर के ऊपरी हिस्से को, शोल्डर्स को और केवल चेहरे को ढकने के लिए hijab का इस्तेमाल किया जाता है। तो hijab looks something like this, और बुर्का, चादर अलग अलग टर्म्स यूज किए जाते हैं अलग अलग कंट्रीज में। तो भारत में, साउथ एशियन कंट्रीज में बुर्का मोस्टली एक फुल बॉडी कवरिंग होता है, ठीक है। तो फुल बॉडी कवरिंग बुर्का अलॉन्ग विद अ hijab और नकाब, जिसके अंदर फेस भी पूरी तरह से कवर्ड है, एक वेल या पर्दे से कवर्ड है और केवल आंखें नजर आ रही है। अब इशू क्या है कि कई देशों के अंदर बुर्का बैन है, लेकिन hijab पर बैन मोस्टली ज्यादातर देशों में नहीं है, कुछ चुनिंदा देशों में hijab बैन है। तो नकाब को लेकर या बुरके को लेकर पिछले 20 सालों से कई यूरोपियन कंट्रीज में डिबेट चला है, कई बार ड्रेस कोड को बैन किया गया है, और ये आज की या पिछले 2-3 सालों की बात नहीं है, पिछले 20-25 सालों से ये डिबेट चल रहा है। कई देशों ने बुरका को बैन भी कर दिया था कि फुल बुरका या नकाब नहीं पहना जा सकता बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी इश्यूज। फिर एक बुरकीनी बैन और आया था फ्रांस में, वो काफी अलग ही इंटरेस्टिंग सा था। तो कुल मिलाकर यूरोप के कई देशों में बुर्का बैन है, लेकिन hijab कहीं पर भी बैन नहीं है। आप समझ रहे हैं, ये वाली जो ड्रेस है ये कई जगह बैन है बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी इश्यूज, लेकिन hijab पर किसी भी यूरोपीय देश ने बैन नहीं लगा रखा है। अब ये फैक्ट मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि मैंने भारत के कई न्यूज रिपोर्ट्स में ये फैक्ट नोटिस किया, या फिर कई लोग ये रीजनिंग दे रहे हैं कि जब यूरोप बैन कर सकता है तो भारत भी बैन करे। तो पहली बात, यूरोप में hijab बैन नहीं है, यूरोप में केवल बुर्का बैन है, द फुल बॉडी कवरिंग जहां पर चेहरा भी ढका हो वो बैन है, hijab पर कहीं किसी यूरोपीय देश में बैन नहीं है, ठीक है। तो बुर्का जो है उसे कई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ने भारत और अन्य मुस्लिम कंट्रीज में भी बैन कर रखा है। तो बुर्के पर बैन बहुत जगह है, फॉर एग्जांपल कोसोवो, यहां पर भी बैन है, आजरबाईजान, ये सब कंट्रीज है जहां साइजेबल मुस्लिम पॉपुलेशन है, टूनिशिया मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है, तो यहां पर तो 1981 से बैन है। कई अरब स्टेट्स में भी बैन है, आप जानकर हैरान होंगे, सीरिया, इजिप्ट, इन दोनों देशों के अंदर बुर्का एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस या गवर्नमेंट बिल्डिंग्स के अंदर बैंड है, मेनली बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी और अदर एजुकेशनल रीजंस, ओके। लेकिन hijab कंपलसरी है कई इस्लामिक कंट्रीज में, मोस्टली सभी इस्लामिक कंट्रीज में hijab पहना जाता है, लेकिन कुछ में कंपलसरी है, जैसे कि ईरान में महिलाएं पब्लिकली hijab पहने बिना बाहर नहीं आ सकती, सऊदी अरेबिया में भी नहीं आ सकती, इंडोनेशिया में भी कई एरियाज में, पूरे इंडोनेशिया में नहीं, कुछ रीजन्स में, कुछ स्टेट्स में इस तरह का रूल है। तो ईरान में तो इसके खिलाफ प्रोटेस्ट भी हुआ था 4-5 साल पहले, कई महिलाओं ने बिना hijab के पब्लिकली बाहर आकर इस रूल को डिफाई किया था, इस रूल के खिलाफ उन्होंने प्रदर्शन किया था कि देखो hijab हमें पहनना है लेकिन हम हमारी मर्जी से पहनना चाहते हैं। तो सारा मामला यहां पर भी एक तरह से चॉइस पर आकर निर्भर करता है कि कोई पहनना चाह रहा है या नहीं।
अभी दो तीन साल पहले केरला के कई मुस्लिम एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में नकाब को बैन कर दिया गया था। फेस वेल यानी कि चेहरा ढककर आप नहीं आ सकते। Again that was also not hijab, that was a niqab that was banned. और मैं बार बार ये कह रहा हूं कि वो फेशियल आइडेंटिफिकेशन और अन्य कारणों से उसे बैन किया जाता है, हिजाब को यहां पर भी बैन नहीं किया गया था। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि कई मुस्लिम एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स ने भी नकाब और बुर्का को भारत में भी बैन कर रखा है। अब ये मुद्दा 2015 में भी केरल में काफी बड़े स्तर पर सामने आया था, जब नीट एग्जाम में कई स्ट्रिक्ट रूल्स आए थे। तो देखो नीट में क्या है कि पेपर लीक हो गया था, चीटिंग हुई थी 2015 में, तो फिर से जब एग्जाम हुआ था उस समय बहुत स्ट्रिक्ट ड्रेस कोड आया था कि कोई भी फुल स्लीव्स के कपड़े नहीं पहन सकता है क्योंकि उसके अंदर लोगों ने चीटिंग डिवाइसेस छुपा लिए थे। तो वो जो ड्रेस कोड आया था उस पर केरला सरकार ने आपत्ति उठाई थी क्योंकि कई मुस्लिम छात्राएं जो हैं वो फुल बॉडी कवरिंग या फुल बॉडी ड्रेस पहनकर एग्जाम देने देना चाहती थी। तो इसीलिए इस ड्रेस कोड को लेकर एक पिटीशन दायर करी गई थी नीट के सामने। तो सीबीएसई ने कहा था कि देखो हमारा जो रूल है वो कैंडिडेट्स के लिए हम इसलिए ला रहे हैं ताकि कोई छुपाकर कोई डिवाइस ना ले आए, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स में हुआ है, आप भी जानते ही होंगे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दे रहे हैं तो लोग पता नहीं क्या क्या जतन करते हैं, बटन्स में कैमरा छुपाते हैं, etcetera etcetera. So don't do that first of all, ठीक है। ये चीटिंग वाला रास्ता जो है छोटे टाइम का शॉर्टकट है, ये आपको लंबी सफलता जीवन में कभी नहीं दिलाएगा। Anyways coming back to the topic, तो जो स्टूडेंट्स रिलीजियस कपड़े पहनना चाहते हैं उनके लिए केरला हाईकोर्ट ने यह निर्देश दिया सीबीएसई को कि आप उन्हें अलाउ करो। केरला हाईकोर्ट में मामला पहुंचा था तो हाईकोर्ट ने कहा सीबीएसई को कि नीट का एग्जाम आप ऑर्गेनाइज करा रहे हो तो उन लोगों को जिनको ड्रेसेस पहननी है, रिलीजियस कपड़े पहनने हैं, उनके लिए आप एक्स्ट्रा टाइम लीजिए चेकिंग में, आप उन्हें एक घंटा पहले बुला लीजिए, उनकी थरो चेकिंग करवाइए, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि कोई अपनी रिलीजियस ड्रेस को छोड़कर आए या उसके बिना यहां पर आए, राइट। फिर एक और केस हुआ था 2016 में, ठीक है, आमना बिंट बशीर वर्सेस सीबीएसई। तो यहां पर भी केरला हाईकोर्ट ने इस मुद्दे को फिर से एनालाइज किया और इसमें यह कहा गया that wearing a hijab constitutes an essential religious practice. तो इस हाई कोर्ट के फैसले में केरला में यह कहा गया था कि हिजाब पहनना मुस्लिम महिलाओं के लिए एक एसेंशियल यानी कि एक जरूरी धार्मिक परंपरा है, लेकिन सीबीएसई के उस रूल को क्वैश नहीं किया गया, यानी कि यह कहा कि सीबीएसई को भी अपने रूल बनाने की पूरी आवश्यकता है, बस आप एडिशनल समय लीजिए, सेफगार्ड्स दीजिए पिछले साल की तरह। तो एक्स्ट्रा टाइम आई थिंक एक घंटा या आधा घंटा पहले आना जरूरी था अगर कोई हिजाब या इस तरह के अन्य वस्त्र पहनकर आ रहा है, उसके लिए आपको एक घंटा पहले आकर स्पेशली चेकिंग जो होती है उसमें आपको कोऑपरेट करना जरूरी था। So that was the middle way that was kept. अब देखिए ये दोनों केसेस जो हैं ये नीट एग्जाम से संबंधित थे, तो नीट एग्जाम केवल एक दिन के लिए होता है, so it was for a temporary period, it was just for one day. इसमें अगर थोड़ी बहुत रिलीजियस फ्रीडम पर रिस्ट्रिक्शन आई भी तो वे केवल कुछ घंटों के लिए आई। लंबे समय के लिए एक और मामला सामने आता है 2018 में, that was related to uniform, तो वो अभी वाले केस से ही मिलता जुलता है। तो Fatima Tasneem versus state of Kerala case जो आया, इसमें एक स्कूल में जहां दो छात्राएं पढ़ती थी, उनके पिता ने कहा कि मैं मेरी बेटियों को हिजाब पहनाकर और फुल स्लीव शर्ट पहनाकर स्कूल भेजना चाहता हूं।
तो स्कूल ने कहा कि नहीं, हमारा ये यूनिफॉर्म है, उसमें हम hijab अलाउ नहीं करेंगे। तो ये मामला भी हाई कोर्ट पहुंचता है और हाई कोर्ट ने इस केस में ये कहा कि इंस्टीट्यूशन यानी कि स्कूल को ये अधिकार है कि वो अपना यूनिफॉर्म तय करे और स्कूल के अधिकार को यानी कि collective rights of an institution को इंडिविजुअल के अधिकार से ऊपर माना जाएगा। तो यहां पर फैसला स्कूल के फेवर में दिया गया, यानी कि यूनिफॉर्म को फॉलो करना जरूरी है। केरला में ये मामला कई बार हाई कोर्ट में पहुंचा है। तो रिसेंटली एक और केस हुआ था जिसमें student police cadet project SPC की जो यूनिफॉर्म होती है, this is something like NCC, तो उसके अंदर जो रिलीजियस ड्रेसेस हैं स्पेशली hijab, वो नहीं पहना जा सकता है, ये केरला की गवर्नमेंट ने कहा था। तो आप देखोगे कि केरला के हाई कोर्ट ने इसमें मल्टीपल डायरेक्शन में केस ऑन केस अलग-अलग निर्णय दिए हैं। अब आ जाते हैं कर्नाटका वाले इशू पर। तो देखो इसकी बहुत सारी डिटेल्स न्यूज़ में ऑलरेडी आ चुकी हैं, तो मैं डे बाय डे क्या चल रहा है उस पर डिटेल में बात नहीं करूंगा। मामला यह है कि, अ, कर्नाटका में उडुपी डिस्ट्रिक्ट है और उडुपी डिस्ट्रिक्ट के अंदर दो, दो जगह हैं, कुंडापुरा और उडुपी सिटी। तो यहाँ पर ये मामला शुरू होता है। यहाँ का एक स्कूल है, बेसिकली सभी मीडिया रिपोर्ट में इसे कॉलेज कहा जा रहा है, PUC is pre university college, that is a school, ठीक है। तो <laughs> मतलब कई जगह गलत रिपोर्टिंग हो जाती है, फैक्ट्स वगैरह पे ध्यान नहीं देते हैं। तो यहाँ पर स्कूल में क्या हुआ कि कुछ छात्राओं ने hijab पहनने पर इंसिस्ट किया। स्कूल ने कहा कि नहीं, हमारा एक ड्रेस कोड है, यूनिफॉर्म है, उसको आपको फॉलो करना जरूरी है। तो जनवरी में छह छात्राओं ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर, शुरू कर दिया। तो six of the students they sat on a protest outside the school और स्कूल ने उन्हें अंदर आने नहीं दिया, गेट बंद कर दिए गए। धीरे धीरे ये कॉन्ट्रोवर्सी बढ़ती गई। फरवरी में पहले हफ्ते में कर्नाटका की स्टेट गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर जारी किया जिसमें ये कहा कि सभी स्टेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो एक ड्रेस कोड लेकर आएंगे और उस ड्रेस कोड में hijab जो है वो शामिल नहीं होगा। तो कर्नाटका गवर्नमेंट ने जो ये ऑर्डर जारी किया था इसको लेकर वापस कंट्रोवर्सी होती है, क्योंकि ये फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन बताया जा रहा है against the right to religious freedom, क्योंकि हमने शुरू में भी, अ, डिस्कस किया था आर्टिकल नंबर 25, वो आपके धर्म के अनुसार आपको कपड़े पहनने को और अपने right to profess your religion का अधिकार देता है। तो यहाँ पर इन्होंने जो साइट किया वो कुछ एक 83 का कानून था, कर्नाटका एजुकेशन एक्ट, जिसमें ये कहा जाता है कि ड्रेस कोड बनाने का अधिकार सभी स्कूल्स या कॉलेज अथॉरिटीज को होगा। इसके तहत ये परमिशन कर्नाटका सरकार ने सभी कॉलेजेस और स्कूल्स के एडमिनिस्ट्रेशन को दी है, राइट। लेकिन यहाँ पर भी, अ, प्रॉब्लम बस यही है, देखो कुल मिलाकर इसी पर जजमेंट आना है कि क्या एक, अ, कम्युनिटी की community based rights, wearing clothes according to your religion, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है या फिर स्कूल्स और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के द्वारा तय किया गया ड्रेस कोड। तो दोनों में से कौन सा ज़्यादा सर्वोपरि है, कौन सा ऊपर है, ये डिसाइड होगा। तो अभी, अ, कर्नाटका एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है उसने जो ऑर्डर दिया है उसमें ये भी लिखा है कि clothes which disturb equality, equality, integrity and public law and order should also not be worn. तो ये भी एक, अ, रीजन दिया जा रहा है कई स्कूल्स के द्वारा कि जो लोग hijab पहनकर आ रहे हैं या फिर सैफरन स्कार्फ्स पहनकर आ रहे हैं उसके कारण लॉ एंड ऑर्डर के इशू हो रहे हैं, तो दोनों को रोका जा रहा है। जो स्कार्फ्स पहनकर आ रहे हैं, हिंदू प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनको भी रोका जा रहा है एंड अगेन मुस्लिम्स को भी रोका जा रहा है। तो ये कर्नाटका स्टेट का ऑर्डर है, जो स्टेट पीसीएस दे रहे हैं उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी में तो नहीं पूछा जाएगा। अब ये पूरा मामला कर्नाटका के हाई कोर्ट में चैलेंज हो रहा है। हाई कोर्ट में वही जिरह हो रही है डेली कि कौन सी धार्मिक प्रैक्टिस एसेंशियल है, कोई कुरान की किसी पर्टिकुलर आयत को कोट किया जा रहा है, तो ये चीज़ें अभी चल रही है हाई कोर्ट के अंदर।
और हाई कोर्ट का भी फाइनल वर्डिक्ट आया नहीं है। एक इंटरिम ऑर्डर हाई कोर्ट ने यह जरूर दे दिया था कि अभी के लिए hijab ना पहना जाए जब तक कि hijab और सैफरन शॉल दोनों ना पहनी जाए स्टूडेंट्स के द्वारा, जब तक हम फाइनल डिसीजन नहीं दे देते। अब जो पिटिशनर्स के एडवोकेट हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर आप एक महीना दो महीना भी लेते हैं ऑर्डर देने में तो वो दो महीना भी तो एक temporary suspension of fundamental rights है, तो ये अलाउड नहीं होना चाहिए। देखते हैं हाई कोर्ट का क्या डिसीजन आता है। आप शिरूर मठ केस, एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस और आर्टिकल 25 के बारे में डिटेल्स को याद रखिए। Telegram Channel आपके सामने है। आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपका इस पूरे मुद्दे पर क्या ओपिनियन है। Do comment in the comment section, but हाँ, भाषा की मर्यादा बनाए रखें। Unacademy के माध्यम से आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है। अभी इन सब्सक्रिप्शन पर 20% डिस्काउंट मिल रहा है till nineteen February, so you can avail these distinct, uh, this offer. हमारा ये फ़ोन नंबर है, स्पेसिफिकली मेरे लर्नर्स के लिए फ़ोन नंबर हमने बनाया है, जिसको कॉल करके आप कोर्स से रिलेटेड कोई भी आपको चीज़ पूछनी है आप पूछ सकते हैं। हमारे नए बैचेस बनते हैं हर वेडनेसडे को, you can join these batches. Iconic subscription के बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं, वन ऑन वन मेंटरिंग आपको मिल जाती है। सारे कोर्सेज ईएमआई ऑप्शन पर अवेलेबल हैं। मिडिवल हिस्ट्री की प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन जरूर कीजिए। Unacademy लाइट सब्सक्रिप्शन जिसमें आप टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं 2022 और 23 के प्रीलिम्स के लिए। कॉम्बैट आ रहा है, बहुत बड़ा कॉम्बैट है इस बार। There are many attractive gifts to be won on twenty seventh of February. Prelims के लिए स्कोर बूस्टर टेस्ट सीरीज है और एक, अ, मेगा टेस्ट सीरीज भी चल रही है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you very much, have a nice day.